सर्विस जी, ये देखिए मोजोनाइट Diamond हीरा हर आदमी नहीं पहन सकता, बहुत कॉस्टली होता है।
हाँ जी। बिल्कुल। जी जी जी।
तो हीरे का उपरतन के लिए अधिकतर फोन आते हैं हमारे पास, और जो अधिकतर इंक्वायरी आती है कि Diamond का सब्स्टिट्यूट दें, Diamond का सब्स्टिट्यूट।
हाँ जी। ओके। हाँ जी हाँ जी।
Diamond का सब्स्टिट्यूट में जैसे ओपल, ये बहुत अच्छा पत्थर माना जाता है, ये उपरतन है, Diamond का ही सब्स्टिट्यूट है, पर ये थोड़ा कॉस्टली होता है, है बहुत बढ़िया stone और बहुत ही अद्भुत और बहुत
ओके। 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 हाँ जी हाँ जी।
ऑस्ट्रेलियन फायर ओपल है ये,
और ऑस्ट्रेलियन फायर ओपल, ये कॉस्टली होता है।
ओके।
इसी का उपरतन आ गया स्फटिक।
ओके।
हाँ, ये ये जो है क्लियर क्वार्ट्स भी बोलते हैं, स्फटिक बोलते हैं, ये सबसे बढ़िया, ये बहुत हाँ इजीली अवेलेबल है, बहुत सस्ता है।
हाँ जी हाँ जी। ईजिली ईजिली अवेलेबल भी है। हाँ जी।
अब कई लोग इसको जरकन को बोलते हैं, ये जरकन जो होता है ये इमिटेशन होता है, सिंथेटिक होता है।
हाँ जी। और ये
सिंथेटिक stone है ये,
हाँ,
ये तो कुछ टाइम के बाद फीका भी पड़ जाता है।
क्यूबिक जरकोनिया है।
क्यूबिक जरकोनिया, ये कोई महंगा पत्थर नहीं होता, ये पचास सौ रुपये में, दो सौ रुपये में आराम से मिल जाता है।
हाँ जी। हाँ जी।
अब इससे ऊपर अगर आपने जाना है, मैं मेरी राय में जरकन ना लेके आप मोजोनाइट लें।
पर हाँ जी ओके।
ये जो पत्थर है ये Diamond का सब्स्टिट्यूट है, पर ये जरकन से बहुत बेटर है।
ओके।
और सर्वेश जी ये जीआरए सर्टिफाइड है, आपको हम बता दें ये जीआरए सर्टिफाइड, इसका जो बार कोड स्कैन कोई करेगा तो इसकी पूरी जानकारी इसके अंदर आ जाएगी, जिस लैब से ये चेक हुआ है जीआरए से, और इसी का वेट, डायमेंशन और इसकी पूरी हार्डनेस, ग्रेविटी के बारे में जो भी एनालिसिस, जो भी इसके डायमेंशंस हैं वो सब वेबसाइट पे वो जानकारी ले सकते हैं।
ओके। हाँ जी हाँ जी। ओके। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ओके।
मोजोनाइट मैन मेड Diamond है, मैं आपको बता दूं।
ओके।
हाँ, ये भी कोई natural grown, lab grown diamond इसे कहा जाता है, मोजोनाइट।
हाँ जी हाँ जी। तो तो ये जीआरए सर्टिफिकेट के साथ ही आता है या वैसे भी आता है? ये आपने सर
नहीं देखिए, हमारे यहाँ जो हमारे यहाँ पे मिलता है, हमारी शॉप पे जो आपको मिलेगा जीआरए सर्टिफाइड विद बॉक्स ये मिलेगा आपको, ये ये वाला।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
हाँ जी, इसकी भी कई डुप्लीकेसी मार्केट में अवेलेबल है, पर Om Prakash and सन्स पे आपको, हाँ मैं वही बताना चाह रहा हूँ, Om Prakash and sons से अगर आप मोजोनाइट लेते हैं तो वो जीआरए सर्टिफाइड मिलेगा, और जिस stone का जो वेट और डायमेंशन है ये उसी का सर्टिफिकेट है।
हाँ जी हाँ जी। हाँ मतलब कोई कोई अगर इसी इसी को बोल के बेच ले तो हाँ जी। हाँ जी। ओके।
इसको कोई भी व्यक्ति अपने आप अपने मोबाइल से या किसी से बारकोड स्कैन करके इसकी पूरी जानकारी ले सकता है।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
जी बिल्कुल।
और ये अगर इसके मैं मतलब प्राइस की बात करूँ तो एक आइडिया।
सर्वेश जी देखिए, इसका जो हमने प्राइस रखा है ना 2500 पर कैरेट रखा है।
जी। ओके।
हाँ जी, इसमें हम लेकिन ये है एक ऑफर है ये एक प्रकार की कि एक कैरेट से ऊपर का भी हम सिर्फ 2500 ही चार्ज करेंगे, और ढाई दो कैरेट से ऊपर वाले का हम 5000 चार्ज करेंगे।
जी जी। हाँ जी हाँ जी। ओके। ओके।
हाँ जी, वैसे 2500 पर कैरेट प्राइस है, पर वन कैरेट प्लस भी अगर stone है तो वो stone का ही 2500 है।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
जी, और अगर थोड़ा सा भी कम हो जाता है, मान लो 98 सेंट रह गया वो या 95 हो गया, तो उसका 2000 रुपीज है पीस का चार्ज।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। ओम नमो नारायण दोस्तों, वैसे तो हम Om Prakash sons की बहुत वीडियो बना चुके हैं जिसमें सुनील जी, मुकेश जी और जितेश जी को आपने देखा है, बट आज जो हमारे साथ में हैं रत्नों के अगर मैं पार की कहूँ मतलब बहुत बड़े जानकार कहूँ, जोहरी कहूँ तो उस मतलब वो भी कम होगा।
जौहरी।
हमारे साथ में है विमलेश जी। विमलेश जी ओम नमो नारायण जी।
हाँ जी हाँ जी। ओम नमो नारायण। सर्वेश जी, सर्वेश जी आज हम आपको ये देखिए, रतन तो हर आदमी पहन नहीं सकता, कीमती होते हैं, जैसे नीलम है बहुत कॉस्टली होता है।
हाँ जी, हाँ जी, जी जी
तो आज हम आपको उसके उपरतन के बारे में बताएंगे।
जी।
जैसे नीलम से ही शुरुआत करते हैं।
हाँ जी,
नीलम का उपरतन है। नीलम तो देखो सर्वेश जी, अगर श्रीलंका का लेंगे अच्छी क्वालिटी का तो पचास हजार से लेके एक लाख दो लाख तक आता है श्रीलंका का, बहुत महंगा जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बहुत महंगा जाता है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
अगर हम आए उसके उपरतन पे तो ये एमेथिस्ट है, जैसे बहुत ही सुंदर पत्थर है, ये सस्ता होता है, ये मतलब ढाई सौ रुपये कैरेट आ जाता है।
ओके,
एक पत्थर कोई पहनना चाहे तो पंद्रह सौ दो हजार रुपये में एमेथिस्ट आप पहन सकते हैं।
ओके, हाँ जी, हाँ जी,
ऐसे ही आ जाइए, ये नीलम का बैंकॉक का नीलम है।
ओके, ये ओके,
हाँ, ये ग्लास फील्ड होता है, बैंकॉक नीलम ग्लास फील्ड, ये भी बहुत सस्ता होता है।
ओके, ओके,
ये भी पाँच पाँच हजार रुपये तक, चार हजार रुपये तक आप आराम से एक पत्थर मिल सकता है।
ओके,
ठीक है। ये है काका नीली, ये बहुत ही अद्भुत पत्थर है, देखिए आप, ये बहुत सुंदर है।
ओके,
ये पाँच सौ रुपये कैरेट होता है।
ये कहाँ का है?
ये काका नीली, ये बहुत ही अच्छा पत्थर है। ये भी उपरतन है शनि का ही, नीलम का ही।
ओके,
ये भी आप नीलम की जगह पहन सकते हैं।
ओके,
ये जो है ज्यादा ज्यादा आपका पाँच सौ रुपये कैरेट है।
ओके।
कोई भी पत्थर लेंगे आप दो हजार रुपये के अंदर आ जाता है।
अच्छा, जैसे अगर मैं बात करूँ, ये सारे नीलम के उपरत्न हैं, है ना, तो ये तीनों अलग अलग तरह के हैं, तो इनमें से अगर देखा जाए तो बेस्ट कौन सा होगा?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, सभी बेस्ट है। काका नीली बहुत अच्छी होती है, एमेथिस्ट बहुत अच्छा होता है, ये बहुत अच्छा होता है, तीनों बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं।
ओके, ओके। अच्छा, जैसे वो बोल देते हैं कि ग्लास फील्ड है तो वो काम करता है, नहीं करता है।
नहीं, ग्लास फील्ड का मतलब कांच नहीं है, है पत्थर,
हाँ जी, हाँ हाँ,
एक ट्रीटमेंट, एक प्रोसेस का नाम है।
है बैंकॉक का नीलम, एक प्रोसेस का नाम है।
ओके,
जैसे जैसे रत्न जब निकलता है ना ये बैंकॉक का नीलम, इसका ऐसा कट कलर और ऐसी ऐसी क्लैरिटी ऐसी नहीं होती है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
इसको एक सर्टेन टेम्परेचर पे कलर एनहांसमेंट किया जाता है, थर्मल ट्रीटमेंट किया जाता है, इसको थर्मली एनहांस किया जाता है, तो उस प्रोसेस को ग्लास फील्ड कहा जाता है।
ओके। इसमें मतलब कुछ मात्रा तो नीलम की है और कुछ मात्रा ग्लास की है और उसको कलर
ये है नीलम ही। हाँ जी, नहीं,
नहीं, ग्लास नहीं है,
नहीं है।
ग्लास फीलिंग एक प्रोसेस का नाम है।
केमिकल का।
अच्छा, ये
पत्थर को एक सर्टेन टेम्परेचर पे हीट ट्रीटमेंट किया गया, थर्मली एनहांस किया गया। किसी भी व्यक्ति को इस पे कोई शंका है तो वो एमेथिस्ट में जा सकता है।
हाँ जी, हाँ जी, ओके,
ये एक बहुत अद्भुत नीली पत्थर, इसका नाम है नीली, हिंदी में काका नीली और इंग्लिश में इसका नाम है आयोलाइट।
हाँ जी, हाँ जी, ओके,
ये नीलम का उपरत्न है, बहुत अच्छा पहन सकते हैं।
ओके,
इसी क्रम में पुखराज का उपरत्न है सुनहला, golden topaz, citrine, imperial topaz जिसे कहा जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, जी, ये तो बहुत ज़्यादा चलता है वो।
हाँ जी, बहुत अच्छा है।
हाँ जी,
देखिए, जो लोग पुखराज अफोर्ड नहीं कर सकते हैं क्योंकि बृहस्पति का रत्न है, बहुतायत में पहना जाता है, बहुत अच्छा अद्भुत पत्थर है।
हाँ जी, हाँ जी,
और आपको बताऊं कि सिट्रीन, जिसको कि गोल्डन टोपाज, इंपीरियल टोपाज, सुनहला, कई नामों से जाना जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, जी जी,
ये अबंडेंस के लिए, मनी के लिए, हैप्पीनेस, हैप्पी सनशाइन stone इसका नाम है। देखिए कितना बढ़िया।
ओके,
हाँ,
अब ये इसी का ये है पुखराज, ये बैंकॉक का है, ये भी बहुत बढ़िया चीज है, बहुत अच्छा है, ये भी सस्ता होता है।
ओके, ओके, जी जी।
ठीक है, इसी असली पुखराज है पर बैंकॉक का है, ये
असली पुखराज है पर बैंकॉक का है।
ओके।
सिट्रीन हो गया। अब आ जाइए आप पन्ने का उपरतन एमरल्ड, ये ओनेक्स है, ये भी बहुत अच्छा पत्थर है।
हाँ जी। ओके।
हाँ ये जिस जो लोग, हाँ नहीं नहीं नहीं, ये पत्थर है, ये ओनेक्स है।
ये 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 भी ग्लास फिल। अच्छा।
हाँ ये ज, जो लोग पन्ना नहीं पहन सकते ये ओनेक्स भी पहन सकते हैं।
हाँ जी। ये इसका original कलर है।
ओनेक्स जो है एगेट, हाँ
एगेट होता है,
ओके। एक मतलब
एगेट की जाति का पत्थर है ओनेक्स।
हाँ
ओके।
हाँ जी।
ओनेक्स, ठीक है।
ओके।
अच्छा जैसे ये मूंगा है, मूंगा तो वैसे भी सस्ता रतन होता है, कोई बहुत महंगा stone नहीं है, तो ये आप मूंगा ही मंगल के लिए पहना जाता है, ये बेस्ट है, ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। जी जी।
अब
अच्छा, इसमें जैसे अलग अलग तरह के ये बनाए हुए हैं, ये तिकोना है, ये गोल है, ये तो ये रीजन होता है कुछ मतलब या?
हाँ, तिकोना, हाँ ये तिकोना है, ये ओवल है, हैं? नहीं, कई लोग मंगल के लिए तिकोना मूंगा पसंद करते हैं, कई लोग ओवल पसंद करते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
ओके। Okay okay.
हाँ मूंगा आप कोई भी धारण करना चाहे मंगल ग्रह के लिए तो मूंगा आप पहन सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत
हाँ जी हाँ जी। ओके।
मंगल के लिए उपरत्न पहन के मूंगा
नहीं।
हाँ जी हाँ जी।
ही पहना जाए तो ज्यादा अच्छा है, ये कहने का मतलब, क्योंकि बहुत कीमती रत्न नहीं है।
जी। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल।
वैसे मंगल का ये उपरत्न, मूंगे का उपरत्न ये रेडोनेक्स भी है, जिसे लाल हकीक या यमनी हकीक कहा जाता है।
ओके। ओके हाँ।
हाँ
ये बहुत सस्ता पत्थर है।
पर पर हाँ, अगर वही मेन रत्न ही सस्ता है तो फिर उसमें जरूरत ही नहीं है।
हाँ, देखिए मूंगा एक जैविक रत्न भी है ना, हाँ, तो इसलिए इसका अल्टरनेट सब्स्टिट्यूट उतना ज्यादा पावरफुल नहीं होता जितना कि मूंगा होता है, तो इसलिए मूंगे का उपरत्न उतना ज्यादा पहनने का विधान नहीं है, मूंगा ही पहनना अच्छा है।
हाँ जी। जी जी। हाँ जी हाँ जी।
अब जैसे मोती पे आ जाओ, चंद्रमा का है मोती जो है, जैसे ये है, ये सस्ता होता है
ओके। हाँ जी। जी।
फ्रेश
हाँ जी।
इसी, हाँ फ्रेश वाटर पर।
वाटर पर्ल
ये साउथ सी है, ये कॉस्टली होता है, ये है ना।
ओके।
अब इनका ऊपर है, ये मून stone है, ये भी पहन सकते हैं।
हाँ जी हाँ जी। जब बात उपरत्न की आती है तो मार्केट की अगर मैं बात करूँ, सबसे ज़्यादा डुप्लीकेसी भी इन्हीं में है।
हाँ
अगर कोई लेता भी है तो उसको मतलब क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए, थोड़ा सा एक आइडिया।
भाई रियल पत्थर होना चाहिए,
नेचुरल।
नहीं देखिए, मैं एक आम इंसान हूँ, मैं आपके पास आया, मुझे तो नहीं पता क्या रियल पत्थर है।
नेचुरल। नहीं अब आप, आप
आपके आपके यहाँ यहाँ की अगर मैं बात करूँ, यहाँ जो आएगा उसको तो चलिए रियल मिलेगा।
हाँ हमारे यहाँ कोई भी चीज गलत नहीं दी जाएगी।
हाँ जी।
पुखराज को पुखराज बोल के देंगे, सुनहला को सुनहला, और ये सिट्रीन को सिट्रीन बोल के दिया जाएगा।
जी जी।
पहचान एक आम व्यक्ति को तो हो नहीं सकती, यदि वो लैब में जाएगा, टेस्ट कराएगा, तो जो जेम टेस्टिंग लेबोरेटरी के जो जेमोलॉजिस्ट हैं वही बताएंगे कि अरे भाई ये तो ग्लास फील्ड है और ये ओरिजिनल है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी।
प्रवेश जी देखिए, जैसे ये लाजवरत है, ये भी शनि का पत्थर है, पर ये पत्थर एक ऐसा है जो राहु, केतु और शनि तीनों घरों को काम करता है और काल सर्प दोष के लिए भी अच्छा होता है।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। ओके। तीनों ग्रह को। जी जी जी। हाँ जी।
ऐसे ही ये आ जाओ, ये फिरोजा, ईरानी फिरोजा, ये सिर्फ हमारे यहाँ ही बिकेगा, मिलेगा आपको, Om Prakash and sons में मिलेगा ये वाला आपको फिरोजा ईरानी।
हाँ जी, सबसे ज़्यादा फेम। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। जी जी।
ये जो फिरोजा है ये बुध, शुक्र, शनि तीन ग्रहों को लेके चलता है।
तीनों। ओके।
ये एक, ये भी उपरतन है, पर ये शुक्र का ये
और शुक्र का उपरत्न भी माना जाता है इसको।
ओके।
अद्भुत पत्थर है, बुध, शुक्र, शनि। और दूसरा गुड लक stone तो है ही। और दूसरा अगर कोई भी हमारे पास कोई हमारे पास कोई घटना घटने वाली है तो ये पत्थर अपने ऊपर ले लेता है।
हाँ जी हाँ जी।
ये हाँ
ओके, ये ऊपर मतलब ये तिट जाएगा।
क्रैक हो जाएगा, रंग बदल लेगा, कुछ भी हो सकता है।
कलर, कलर चेंज कर सकता है, क्रैक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
ओके।
तो ये जैसे ये है, ऐसे ही आ जाइए, ये भी उपरतन होता है, ये भी stone सुलेमानी, ये भी हमारा, ये नजर से ही बचाता है।
सुलेमानी होती। हाँ जी हाँ जी।
और दूसरा ये भी बहुत अच्छा stone है, गुड लक stone है।
जी जी।
हाँ ये भी जो है अच्छी एनर्जी देता है, नजर के लिए भी होता है।
ओके।
अब आ जाइए गोमेद, ये राहु का होता है, ये सस्ता ही होता है, ज़्यादा महंगा नहीं होता, पर राहु के लिए गोमेद से अच्छा कोई stone नहीं है।
जी। हाँ जी हाँ जी।
इसको उपरतन पहनने की कोई जरूरत नहीं है। राहु के लिए आप गोमेद पहने या फिर आप लाजवर्त पहने, राहु केतु दोनों के लिए काम करता है।
वैसे ये बहुत सुंदर रत्न है, ये पहने तो ज़्यादा अच्छा।
हाँ, ये राहु केतु और शनि दोनों में चलेगा।
हाँ जी हाँ जी।
ऐसे ये केतु का लसनिया, या तो लसनिया पहने या फिर आप ये लाजवर्त पहने, बस।
जी।
सर्वेश जी आप पूरी रेंज देख सकते हैं, शुरू से आप देखिए। सबसे पहले सूर्य रत्न माणिक, जिसे रत्नों का राजा भी कहा जाता है माणिक को, सूर्य का रत्न माणिक है।
हाँ जी हाँ जी।
और मैं आपको बता दूं कि इसका उपरत्न की पहनने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये, ये माणिक भी जो है ना कोई बहुत
ये मानिक
जी।
एक्सपेंसिव नहीं है, पर सूर्य का रत्न है, क्योंकि सूर्य जो है तेज को देने वाला ग्रह है, तो इसलिए सूर्य का रत्न ही पहनना चाहिए, ना कि उपरत्न।
हाँ जी हाँ जी। जी जी।
वैसे इसका तांबड़ा गार्नेट भी कहते हैं कई लोग, पहन लेना चाहिए, पर हमारी व्यक्तिगत नॉलेज के अनुसार मैं यही कह सकता हूं कि सूर्य का उपरत्न नहीं पहनना चाहिए।
ओके। हाँ जी।
सूर्य का तो रतन ही पहनो मानिक, और चंद्रमा का मोती
ओके। जी।
चंद्रमा का उपरत्न चंद्रमणि, चंद्रकांत मणि पहन सकते हैं,
ऊपर चंद्रमणि या चंद्रकांत मणि मून stone पहन सकते हैं, पर इसके लिए आप मोती ही पहने, चाहे ये वाट फ्रेश वाटर पहन पहने चाहे ये साउथ सी पहने।
ओके। हाँ जी। ओके।
अच्छा, इससे ऊपर सूर्य हो गया, चंद्रमा हो गया, अब ये मंगल मूंगा ही पहनना चाहिए। इसका ऊपर ये ओनेक्स पहन सकते हैं।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
बुध का पन्ना या आप ये ओनेक्स पहन सकते हैं।
ओके।
और गुरु का पुखराज या ये सिट्रिन सुनहला, ये बहुत बढ़िया पत्थर है, बहुत अद्भुत है और सुंदर भी है और रेट में भी कम और अच्छा होता है।
जी। जी जी।
शनि के लिए आप
हाँ जी।
एमेथिस्ट है, नीलम है, बैंकॉक का
एमेथिस्ट है, नीली है,
हाँ जी जी।
नीली है, ये पहन सकते हैं, या लाजवर्त और फिरोजा पहन सकते हैं। और शुक्र के लिए हीरा का उपरतन जो शुक्र है उसके लिए मोजोनाइट, ओपल, हाँ फिरोजा भी चलता है, हाँ और स्फटिक भी चलता है।
ओके। हाँ जी। ओके। ओके। जी जी।
और राहु केतु के लिए मैंने बताई दिया आपको, उपरतन में आप जाएंगे तो लाजवर्त है।
हाँ जी। अच्छा बिमलेश जी, एक बार इनका थोड़ा सा प्राइस का भी एक आइडिया दे दीजिए।
हाँ जी सर्वेश जी देखिए, ये जो सूर्य का रत्न है मानिक, इसका रेट 500 से लेके 1000 रुपये तक है।
हाँ जी। हाँ जी। ओके।
और ये जो मोती है ये फ्रेश वाटर पर ये सौ रुपये कैरेट है।
हाँ जी।
और ये जो मून stone है ये दो सौ रुपये कैरेट है। और ये साउथ सी जो है ये पाँच सौ रुपये कैरेट से लेके एक हजार रुपये कैरेट तक मिलता है।
ओके। ये महंगा क्यों है इससे?
ये साउथ सी ये
ये बहुत अच्छा पर्ल माना जाता है। इसका जो ऑयस्टर जो जीवी से बनाता है वो
बहुत ही अच्छी क्वालिटी
हाँ जी।
जीवी अलग है। साउथ सी मोती बहुत अच्छा और स्ट्रॉन्ग हाई डेंसिटी पर्ल कहा गया है।
अलग,
ओके।
इसलिए कॉस्टली है थोड़ा। अच्छा, आप आ जाइए मूंगे में, ये चार सौ रुपये कैरेट से लेके पाँच सौ रुपये कैरेट ये साइज आ जाता है।
ओके और हाँ जी। ओके।
और अगर आ जाए पूरे में तो पाँच सौ रुपये कैरेट से लेके पंद्रह सौ रुपये कैरेट तक मूंगे की क्वालिटी आती है।
हाँ जी।
चार सौ पाँच सौ रुपये से लेके पंद्रह सौ रुपये कैरेट तक।
ओके।
हाँ, सफेद मूंगा दो सौ से लेके तीन सौ रुपये कैरेट तक होता है।
हाँ जी।
ये जो है ओनेक्स रेड,
जी।
रेड ओनेक्स कह लो, यमनी हकीक कह लो,
ये ये यमनी हकीक कह लो, ये सौ रुपये कैरेट है।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
ऐसे ये ओनेक्स है, ग्रीन ओनेक्स, ये सौ से डेढ़ सौ रुपये कैरेट तक आता है, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
और ये सिट्रिन जो है सुनहला, ये ढाई सौ रुपये से दो ढाई सौ रुपये से शुरू होता है, तीन सौ रुपये कैरेट तक होता है।
हाँ जी हाँ जी। ओके।
अच्छा, ये पुखराज जो है ये बैंकॉक का, ये नो ग्लास फील्ड, ये Bangkok
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
नॉन ग्लास फील्ड और original पुखराज,
ओके।
original पुखराज बैंकॉक का, ये आपका एक हजार रुपये कैरेट से लेकर तीन हजार रुपये कैरेट में मिल जाता है।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
हाँ, ऐसे ये ग्लास फील्ड जो है नीलम, ये भी हजार रुपये कैरेट।
और ये हाँ जी, ये
और ये जो पुखराज है ग्लास फील्ड, ये पाँच सौ रुपये कैरेट।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
और ये जो स्पैटिक है ये सौ रुपये कैरेट होता है।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
ये शुक्र के लिए, हाँ शुक्र के लिए बहुत बढ़िया है।
ये सिंग, सिंगल रेट है इसमें। हाँ जी। ओके।
हाँ, और एमेथिस्ट मैंने आपको बताई दिया, दो सौ रुपये से लेके ढाई सौ रुपये कैरेट तक आता है।
हाँ जी, हाँ जी।
और ये जो काका नीली है दो सौ रुपये कैरेट से लेके पाँच सौ रुपये कैरेट तक, ये दो सौ वाला है, ये पाँच सौ वाला है
ओके।
ये बिल्कुल नेचुरल है।
हाँ जी, हाँ जी।
नेचुरल। और फिरोजा पाँच सौ रुपये कैरेट, साढ़े चार सौ, पाँच सौ रुपये कैरेट होता है फिरोजा।
हाँ जी।
ये जो ओपल है ये थोड़ा सा कॉस्टली जरूर है, पर बहुत ही अद्भुत और बढ़िया पत्थर है।
हाँ जी।
ऑस्ट्रेलियन फायर ओपल है सर्वेश जी, से आप देखेंगे इसमें फायरिंग दिखाई देगी।
हाँ, ये इसमें कलर यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
हाँ जी बिल्कुल।
ये जो है ना जी पंद्रह सौ रुपये कैरेट से लेके चार हजार रुपये कैरेट तक ऑस्ट्रेलियन फायर ओपल।
हाँ जी। ओके।
और गोमेद जो है, ये उड़ीसा का जो गोमेद है बहुत ही बढ़िया पत्थर है, ये दो सौ रुपये कैरेट है।
हाँ जी।
और ये सिलोनी गोमेद जो है ये पांच सौ रुपये कैरेट है।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
और लाजवर्त जो है लेपिस लजूली, ये दो सौ रुपये कैरेट है।
हाँ जी। ओके।
और ये जो लसनिया है ये भी दो सौ रुपये कैरेट है।
ओके।
और ये जो सुलेमानी हकीक है ये पचास रुपये कैरेट है।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
और ये जो मोजोनाइट है ये पच्चीस सौ रुपये कैरेट, दो हजार पांच सौ रुपये पर कैरेट।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
सर्वेश जी, आज जो हमारा विशेष रूप से आपको मतलब ये उपरत्नों की जानकारी देने का कारण ये भी है कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं नीलम, पुखराज, माणिक, पन्ना, महंगे रत्न, तो वो उपरत्न पहन के भी लाभ ले सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी। जी, जी। जी।
मैं दोबारा से आपको बता देना चाहता हूं कि सभी उपरत्नों की भी वही एनर्जी और पावर होती है जो रत्न में होती है, उससे थोड़ी कम तो हो सकती है क्योंकि हर एक रत्न की अपनी एक अलग हार्डनेस, ग्रेविटी, रिफ्लेक्टिव इंडेक्स, उसका अपना अपना एक पावर और एनर्जी है, पर फिर भी उपरत्न भी लाभ देते हैं।
हाँ जी, हाँ जी। जी, जी। जी। हाँ, मतलब मतलब ये है कि उपरत्न है तो थोड़ा और ज़्यादा वजन का पहने।
तो हाँ, ऐसा नहीं है, हाँ हाँ, थोड़ा थोड़ा देखिए,
हाँ जी।
ऐसा
जैसे पुखराज पांच रत्ती का पहनते हैं आप, तो सुनहला आप ग्यारह रत्ती का पहनिए ये।
हाँ जी। जी, जी।
थोड़ा बड़ा पत्थर पहन लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, तो उपरत्नों का भी पूरा लाभ है।
हाँ जी, हाँ जी।
और मैं बता दूं कि उपरत्न भी आप जो हमारे यहां से Om Prakash and Sons से लेंगे वो सभी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नेचुरल ओरिजिनल होंगे।
हाँ जी, हाँ जी। जी।
और क्वालिटी तो आप देख ही सकते हैं कि वन ऑफ द बेस्ट आपको यहां अवेलेबल है।
जी बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी वीडियो उपरत्न के ऊपर। आई होप आपको पसंद आई होगी और आपको जो एक डायमंड का ऑप्शन मिला है ये भी बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि इसी तरह की आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमो नारायण।